दोस्तों कैसे हो आप सब आप सभी का मेरी यूटूब चैनल में हार्दिक स्वागत है आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही सुन्दर और बहुत ही प्यारा कार्डिगन डिजैन लेके आई हूँ इस डिजैन को आप किसी भी प्रोजेक्ट पे अपलाई कर सकते हो भी स्वेटर बनानी हो बहुत ही सुन्दर बनके आएगा यह अब इसको इतना सा बना के बॉडर भी बना सकते हो या फिर इसको पूरे कार्डिगन स्वेटर पे भी अपलाई कर सकते हो इसके front side और back side दोनों में design आता है back side से कुछ इस तरीके का दिखता है ये तो फिर start करते हैं इस design को बनाना इस design को बनाने के लिए मैंने पहले से ही इस पे 17 फंदे डाल के रखे हुए हैं 17 फंदे डाले हैं ये design पांच के multiple फंदों पे डलता है पांच फंदों का design है और first का और last का हमने मतलब की 2 फंदे हमने एस्टा रखे हैं इस पे ये फंदे मैंने सिर्फ आप लोगों को ये design बना के दिखाने के लिए डाले हैं कि किस तरीके से ये design बनाया है आप लोग अपने project के हिसाफ से फंदे डालना और फिर इस design को उस पे अपलाई कर लेना ये हमारी first row है और front side है यहाँ पे हमने क्या करना है front side से design start है पहले फंदे को हमने ऐसे ही उतार लेना है धागी को अपनी तरफ करके एक फंदा हम उल्टा बना लेंगे पहले फंदे को ऐसे ही उतारा next फंदा उल्टा बना लिया धागी को पीछे करके एक फंदा हमने सीधा बना लेना है इस तरीके से फिर यहाँ पे दो फंदे दिख रहे हैं अभी हमने क्या करना है पहले वाले फंदे को छोड़के next वाले फंदे में से इस तरीके से हमने next वाले फंदे को बना लेना है पहले इस तरीके से next वाले फंदे को बना लेंगे और यह जो पहला वाला फंदा है इसको भी हमने सीधा ही बना लेना है इस तरीके से अब धागे को अपनी तरफ करके एक फंदा हम उल्टा बना लेंगे यह हमारा first pattern complete हो गया फिर यही 5 फंदे हमने फिर से repeat कर लेने हैं देखो पहले फंदे को हमने उल्टा बना लिया धागी को पीछे कर लेंगे एक फंदा सीधा अभी हमने दो फंदे में से नेक्स वाले फंदे को सीधा बना लेंगे इस तरीके से और यह जो पहला वाला फंदा है इसको भी सीधा ही बना लेंगे पहले नेक्स वाला फंदा बनाएंगे फिर पहले वाला फंदा और धागी को अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा बना लेंगे देखो ये 5 फंदे हमने repeat कर लिए और next pattern complete हो गया फिर से हमने third pattern repeat कर लेना है पहले फंदे को उल्टा बना लेंगे धागे को पीछे करके एक फंदा सीधा फिर यहाँ पे पहले वाले फंदे को छोड़ देंगे next वाला फंदा हमने सीधा बना लेना है और यह जो पहला फंदा है इसको हम बाद में बनाएंगे फिर हमने धागे को अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा बना लेना है यह हमारा तीन pattern complete हो गए धागे को back side पे कर लेंगे और एक फंदा हमने सीधा बना लेना है यह हमारी first row front side से complete हो गई है यह next row है और back side है पहले फंदे को ऐसे ही उतार लेंगे और यह जो उल्टा वाला फंदा है front side में इसको हमने back side से सीधा बिन लेना है इस तरीके से धागे को अपनी तरफ कर लेंगे और यह एक फंदा हमने उल्टा बना लेना है फिर यह जो दो फंदे दिख रहे हैं जहां पर हमने front side पर design डाला था वही फंदे हैं यह इसको हमने पहले वाले फंदे को चोड़ देना है next फंदे को देखो front side से इस तरीके से सिलाई में फंदा ले लेंगे और एक फंदा उल्टा बना लेंगे इस तरीके से फिर ये जो पहला वाला फंदा है इसको भी हमने उल्टा ही बना लेना है और दोनों फंदों को सिलिप कर देंगे फिर से धागे को पीछे कर लेंगे और ये जो फ्रंटे साइड में दो उल्टे फंदे बनाए थे बेक साइड से इनको सीधा बना लेना है दोनों फंदों को फिर से धागे को अपनी तरफ कर लेंगे पहला फंदा ये जो हमने डिजैन बनाए थे तीन फंदों पे पहले फंदे को उल्टा बना लेंगे फिर ये पहले फंदे को छोड़ के नेक्स फंदे को फ्रंटे साइड से इस तरीके से ध्यान से देखना दोस्तो इस तरीके से एक फंदा हमने उल्टा बना लिया फिर से हमने ये जो पहला फंदा है इसको भी उल्टा ही बना लेना है इस तरीके से और दोनों फंदों को साथ में स्लिप कर देंगे फिर से धागे को पिछे कर लेंगे और ये दो फंदे जो फ्रंटे साइड में उल्टे बनाये थे इनको हमने बैक साइड से सीधा बना लेना है फिर से रिपीट कर लेंगे धागे को अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा फिर से ये पहले फंदे को छोड़ देंगे नेक्स फंदे को उल्टा बना लेंगे फिर ये पहले वाले फंदे को भी उल्टा ही बना लेना है धागे को पीछे कर लेंगे ये जो फ्रंट साइड में उल्टा फंदा है इसको हमने बैक साइड से सीधा बना लेना है धागे को अपनी तरफ करके लास फंदा ये हम उल्टा बना लेंगे और यह second row complete हो गई और यह हमारा design भी बनके complete हो गया है अब यही दो सिलाईयां आपने बार बार repeat कर लेनी है और अपने पूरे project page को apply कर लेना है मैं एक रो और बना के दिखाऊंगे आपको पहले फंदे को हमने ऐसे ही उतार लिया धागे को अपनी तरफ करके next फंदा हमने उल्टा बना लेना है धागे को पीछे कर लेंगे एक फंदा सीधा फिर यह पहले वाले फंदे को छोड़के next वाले फंदे को हमने सीधा बना लेना है अभी फंदा छोड़ना नहीं है और ये जो पहला वाला फंदा है इसको भी सीधा ही बना लेंगे और दोनों फंदों को साथ में सिलिप कर देंगे इस तरीके से धागे को अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा बना लेंगे पहले और ये फर्स्ट पैटन कंप्लीट हो गया फिर से यही पांच फंदे रिपीट कर लेने हैं पहला फंदा उल्टा धागे को पीछे यहाँ पे दो फंदे उल्टे हो गए वैसे फिर एक फंदा सीधा पहला वाला फंदा चोड़के नेक्स वाले फंदे को सीधा बना लेंगे फिर हम पहले वाले फंदे को भी सीधा ही बना लेंगे धागी को अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा second pattern complete हो गया फिर से repeat कर लेंगे 5 फंदे एक फंदा उल्टा धागे को पीछे एक फंदा सीधा फिर ये पहले वाले फंदे को छोड़के next वाले फंदे को सीधा बना लेंगे फिर ये पहले वाले फंदे को भी सीधा ही बना लेंगे धागे को अपनी तरफ एक फंदा उल्टा थर्ड पैटन भी कम्प्लीट हो गया धागे को पीछे करके एक फंदा सीधा देखो दोस्तों फस्ट रोग कम्प्लीट हो गई फिर पहले जो हमने रो बनाई थी, उसी तरीके से बना लेना है, पहले फंदे को ऐसे ही उतार लेंगे, धागे को पीछे करके एक फंदा सीधा, धागे को अपनी तरफ एक फंदा ये, पहले वाला हम उल्टा बना लेंगे, फिर ये पहला वाला फंदा छोड़ देंगे, नेक उल्टा बना लेंगे और दोनों फंदों को सिलिप कर देंगे फिर धागी को पीछे करके दो फंदे सीधे धागी को अपनी तरफ पहला फंदा उल्टा फिर ये फर्स फंदा छोड़के नेक्स वाले फंदे को भी उल्टा ही बना लेंगे और यहाँ पे पहले वाले फंदे को भी उल्टा बना लेंगे दोनों फंदों को सिलिप कर लेंगे धागे को पीछे करके दो फंदे सीधे धागे को अपनी तरफ एक फंदा उल्टा और ये पहले वाले फंदे को चोड़ लेंगे और ये next वाले फंदे को उल्टा बना लेंगे और फिर पहले वाले फंदे को भी उल्टा ही बना लेना है धागे को पीछे करके एक फंदा सीधा धागे को अपनी तरह फ्लास फंदा ये उल्टा बना लेंगे देखो दोस्तो बार-बार यही दो सिलाईयां आपने रिपीट कर लेना है इस तरीके से हर बार ये सिलाईयां रिपीट करोगे तो इस तरीके कर डिजैन बन के आएगा बहुत ही सुन्दर डिजैन है आप लोग इसको जरूर ट्लाइ करना और मेरे को कमेंट करके बताना कि किसन आप तक आजाए थैंक्स फॉर वाचिंग